जॉन का सुनहरा स्पर्श एक समय की बात है, एक यूनानी राजा, जॉन था। वह बहुत अमीर था और उसके पास बहुत सारा सोना था। उनकी एक बेटी थी, जिससे वे बहुत प्यार करते थे। एक दिन, जॉन को एक देवदूत मिला जिसे मदद की ज़रूरत थी। उसने उसकी मदद की और बदले में वह उसकी इच्छा पूरी करने के लिए तैयार हो गई। जॉन की इच्छा थी कि वह जो कुछ भी छुए वह सोने में बदल जाए। उनकी इच्छा पूरी हुई। घर जाते समय उसने चट्टानों और पौधों को छुआ और वे सोने में बदल गए। जैसे ही वह घर पहुँचा, उत्साह में उसने अपनी बेटी को गले लगा लिया, जो सोने में बदल गई। जॉन तबाह हो गया था और उसने अपना सबक सीख लिया था। अपना सबक सीखने पर जॉन ने स्वर्गदूत से उसकी इच्छा दूर करने के लिए कहा। कहानी की नीति। लालच आपके लिए अच्छा नहीं है। सुखी और पूर्ण जीवन जीने के लिए संतुष्ट और संतुष्ट रहें।